जारखन में 2016 में लगभग 18,000 पंचायत स्वैम सेवोकों का अपॉंटमेंट किया गया था ताकि सोसल वेलफेर के जो स्कीम है वो ग्राउंड जीरो पे उतारा जा सके यानि जन जन तक पहुचाया जा सके चाहे विद्वा पिंसन हो या फिर वृद्धा पिंसन हो आवास हो प उसका लाब मिले उसको एंसियोर करने के लिए 18,000 लोगों की बाहली हुई थी और बाद में जब चुनावी मौसम था 2019 में तो इनका कहना है कि उस वक्त इनको वाइदा किया गया था अभी जेमेम नेकरित वाली जो सरकार बनी है उसके घोसना पत्र में कि आपका समायोजन क का आरोप है कि अब इनसे कोई काम भी नहीं लिया जा रहा है यानि उसके बाद से जब से नई सरकार आई है इनको एक पैसा भी यहां से नहीं मिला है प्रोथसाहन रासी जो मिलता था जब काम ही नहीं लिया जा रहा है तो जाहिर तोर पे वो भी बंद कर दिया गया है का अ अब यह लोग शळकों पे हैं अंदोलन रथ हैं आज इनका कार करम है सची वाले को घेड़ने का अब यह चार साल से लगतार इसी तरह से सडकों पे हैं और इनसे कार Happiness नहीं लिया जा रहा है जिसको लेकर इंके अंदर नाराज्गी है इनका साफ तोर से कहना है कि जो रोजगार हाथ में था रोजगार तो नहीं मिला जो था वो भी छीन लिया जा रहा है यही बात है कि अब ये सरकों पे उतरने को और अंदोलन करने को लेकर मजबूर है इस वक्त हमारे साथ हैं क्या नाम है आपकर चंद्रदीप कुमार प्रद चित कालिन धर्ना परदर्शन शुरूग किये हैं राजभवन के पास और आज हम लोगों का नब्वे दिन है इन नब्वे दिनों में जहारखंड के तमाम सत्ता पक्ष के मंत्री विधायक पूर्व मंत्री पाटी के वरिये पतादिकारी इन सभी से हम लोग मिले हैं हम का पास सुत्री मांग है सरकार से जिसमें पहला मांग है माननिये मुख्यमंत्री से 10 सदसिये परतिनिधी मंडल की वर्ता आज हम लोग 90 दिनों से इंतिजार कर रहे हैं पर माननिये मुख्यमंत्री हम लोगों से वर्ता तक नहीं किये हैं और हमारी दूसरी मांग है पंचाय में पहला तो पछायत में समय से बाइठना पछायत भवन को पाइस सचिवाले जैसा समय से खौलना बंद करना पछायत में हम लोग को डिपूट किया गया था और सरकार आपके द्वार सरकार उसमें वह भी हम लोग योगदाम दिये थे परदान मंत्री आवास का काम में आपका PDS विभाग में काम में आपका सरकार आपके दुआर के ताहर जातिय आवासिय का सर्वे हुआ था अर्थिक सर्वेच्छन हुआ था और हम लोगों का मतलब आप सरकार और जनता के बीच माध्या में कड़ी हैं हम ब्रीज के रूप में काम करते हैं मतलब आप सरकार प्रीज का सोच था कि पूरवत्ती सरकार ने सवाएं सेवक जो सब्द है हम लोगों का वो आरेसे सी लोग समझ बैठे थे और जो कि हम लोग कई बार बता चुके हैं कि हम लोग सरकार के अधिन काम किये हैं सरकार की योजनाओं को धरातल पर उतारे हैं और हम काम का अलग-अलग प्रोत्साहन रासी निधारी था पर जिस समय सोहराय भवन में चुनाव से पहले मानिये मुख्यमंत्री जब समविदा समात कारेकरम किये थे तो हमारे 15 सदसिय परति निदी मंडल उन से मिले थे और उन्होंने सारी निवक्ती परकिरिया को उन्होंने पढ को देखा था और उन्होंने स्पष्ट तोर पे बुला था कि मानिये रगवर जी आप लोगों का जो बहली किये हैं वो साधा पेपर में किये हैं हमारी सरकार बनेगी तो आप लोगों का जो है समयोजन किया जाएगा और आप लोग का मानिये मुख्यमंत्री तक पहुंचने का प्रयास किये हैं अंदोलन से पहले भी कई दफा जहां जहां उनका छेत्र भरमन हुआ वहां वहां जाके हम लोग अपना मान पत्र नियों है कभी भी हम लोग को बुलाया नहीं गिया वारता नहीं किया आज हम लोगों का तब 90 दिनों के अंत्राल में कई कारेकरम हम लगतार वंचित है ऐसे में अब यह आंदोलन पे हैं और पीते चार साल से 2019 के बाद से इनसे काम नहीं लिया जा रहा है इसको लेकर इनके अंदर निरासा भी है और नाराजगी भी है क्यामरा में राकेस तिवारी के साथ सतीजीत कुमार राची आज तर